दोस्तों, बिहार बोर्ड के द्वारा फ्री कोचिंग योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है फिर से शुरू कर दी गई है। आपको बता दें, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो फ्री कोचिंग योजना आपको दे रही है, इसमें आपको रहने की भी व्यवस्था कर रही है, साथ ही साथ खाने की व्यवस्था, जो भी पढ़ाई लिखाई से जुड़ा जो भी खर्चे हैं ये बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ही उठाएगी। और जो भी टीचर है वो काफ़ी एक्सपर्ट टीचर के द्वारा आपकी पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था कराई जाएगी। ये जो फ्री कोचिंग आपको दी जा रही है ये जेई और नीट के लिए दी जा रही है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाता हूँ और ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आप इच्छुक है, आप चाहते हैं इसके लिए अप्लाई करना, तो बिल्कुल आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अभी आप देख पा रहे होंगे ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जारी किया गया और जो ये आपकी बैच होने वाली है पीएसईबी सुपर 50 बैच है, इसके लिए आवेदन मांगे गए हैं। 2025 में जो विद्यार्थी जेई नीट की परीक्षा देने वाले हैं उन विद्यार्थियों के लिए खासकर ये जो फ्री कोचिंग योजना की फैसिलिटी है वो दे रही है। 12वीं कक्षा में पढ़ रहे हैं विद्यार्थियों के लिए अभी आवेदन प्रक्रिया आमंत्रित किए गए हैं, जो कि इंजीनियरिंग और मेडिकल के लिए होने वाले। ये बिल्कुल पूर्णतः निःशुल्क है, निःशुल्क आपकी तैयारी होगी। आवेदन अगर आप करना चाहते हैं तो फॉर्म आपको इनके ये वेबसाइट का लिंक दिया गया है, इस पर जाकर आप भर पाएंगे। 10 मई से लेकर 17 मई तक आपके आवेदन मांगे गए हैं। अब इसके लिए इससे पहले भी आवेदन मांगे गए थे, तो बहुत सारे वैसे विद्यार्थी होंगे जिन्होंने पहले आवेदन किया होगा लेकिन इनके परीक्षा नहीं दे पाए थे। वे विद्यार्थी भी चाहे तो दोबारा इसके लिए आवेदन कर सकता है, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। बाकी इसकी विशेषताएं क्या है वो समझ लीजिए। तो देखिए, ये जो प्रशिक्षण आपको दिए जाते हैं, फ्री कोचिंग की जो फैसिलिटी आपको दिए जाते हैं, आवासीय शिक्षण में पढ़ाने वाले जो अनुभवी शिक्षक है उनके द्वारा आपको पढ़ाई की व्यवस्था करवाई जा रही है। जो टीचर कोटा, हैदराबाद, दिल्ली, कोलकाता, इन जगहों पर जो अच्छी कोचिंग संस्थान है वहाँ पढ़ाए हुए हैं, जो एक्सपर्ट टीचर है उनके द्वारा आपको पढ़ाई की व्यवस्था करवाई जा रही है। वैसे यहाँ पर टीचर का नाम भी दिया गया है, जैसे रोहित रंजन सर है जो आपकी फिजिक्स पढ़ाएंगे। ये इससे पहले जो काम किए हुए ex faculty of Narayana Aakash, इसमें इन्होंने 22 साल काम किए हुआ। बाकी बी आर पटेल जी है, ये भी फिजिक्स के एक्सपर्ट टीचर है, 10 साल का एक्सपीरियंस है। इसके अलावा धीरज जी है जो 23 साल इनके पास एक्सपीरियंस है। तो अच्छे टीचर है जो काफ़ी लंबे समय से एजुकेशन फील्ड में है, उन टीचर को यहाँ पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने हायर किया है और उनके द्वारा आपको पढ़ाई की व्यवस्था करवाई जा रही है। इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा, तो इसमें देखिए निःशुल्क आवासन एवं भोजन है, मतलब रहने और खाने दोनों की व्यवस्था है। साथ ही साथ सभी क्लासरूम जो होंगे वो एसी होंगे और डिजिटल बोर्ड की भी इसमें सुविधा है, उस माध्यम से आपको पढ़ाई करवाई जाएगी। जेई नीट की तैयारी के लिए जो बैच है तेईस पच्चीस के लिए, जिसमें जो बची हुई सीट है उस पर ये नामांकन प्रक्रिया मांगे गए हैं। प्रत्येक महीना में आपका दो बार जो है ओएमआर टेस्ट हो, होता है, फिर सीबीटी के माध्यम से आपकी टेस्ट की व्यवस्था भी इनमें रखी गई है। प्रतिदिन पढ़ाई के अलावा डाउट क्लासेस की भी जो है व्यवस्था रखी गई है। पटना के प्लस टू विद्यालय में निःशुल्क नामांकन की भी जो व्यवस्था है आपको की गई है। बाकी जो भी स्टडी मटेरियल है वो भी बिल्कुल निःशुल्क आपको उपलब्ध करवाई जाएगी। अब इसके लिए आवेदन कौन कर सकते हैं, तो आवेदन के लिए बताया गया है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से संबंधित शिक्षण संस्थानों में बारहवीं कक्षा में पढ़ रहे विद्यार्थी जो वर्ष 2025 में आयोजित जेई नीट की प्रतियोगिता परीक्षा तथा इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2025 में सम्मिलित होंगे। ये विद्यार्थी चयन के उपरांत समिति द्वारा जेई नीट के लिए जो संचालित बैच है 22-25 के लिए, उसमें आपको एक वर्ष का ये जो कोर्स है आपको कराई जाएगी। ऐसे विद्यार्थी जो है इसमें भाग ले सकते हैं। बाकी इसमें चयन प्रक्रिया कैसे होगा, तो चयन प्रक्रिया के बारे में बताया कि बीएसईबी के इच्छुक विद्यार्थी जो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन इस वेबसाइट से करेंगे। उसके बाद क्या होगा कि आवेदन करने के बाद आपको एक सौ रुपये का आवेदन शुल्क भी देना होगा और आवेदन शुल्क देने के बाद आप सभी का एडमिट कार्ड जारी होगा। एडमिट कार्ड जारी होने के बाद आप सभी का एक लिखित परीक्षा होगा। लिखित परीक्षा के बाद जो बच्चे शॉर्ट लिस्टेड होंगे उनका इंटरव्यू होगा। उसके बाद आपका जो सिलेक्शन प्रक्रिया है वो होने वाला है। तो इतने प्रोसेस से आपको गुजरना होगा। बाकी इससे जुड़ी पूरी जानकारी के लिए हमने आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक उपलब्ध करा दिया है। इस वेबसाइट पर आएंगे, डायरेक्ट Online Apply का आपको लिंक मिलता है जिसके सामने आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको बताना है अभी आप किस कक्षा में हैं। जैसे जो कैंडिडेट ग्यारहवीं कक्षा में होंगे तो उनके लिए यहाँ पर लिंक है, जो बिहार बोर्ड से नामांकन लिए होंगे। अगर कोई सीबीएसई, आईसीएसई बोर्ड वाले होंगे जो ग्यारहवीं में नामांकन करवाए हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। जो कैंडिडेट बारहवीं में होंगे जो बिहार बोर्ड के होंगे तो आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन अपना कर सकते हैं। तो तीन लिंक आपको दिए गए हैं, आप जिस लिंक से भी जिस प्रकार की भी स्टूडेंट है उस लिंक पर क्लिक करेंगे। बाकी फॉर्म भरने के लिए जो भी गाइडलाइन है आपको बताया गया है, इस चेक बॉक्स पर टिक करना है। एक ऑप्शन मिलता है आवेदन करने हेतु, यहाँ क्लिक करें, जिस वाले लिंक पर क्लिक करना है। सबसे पहले आपको बताना है कि आपका जो जिला कौन सा है जहां अभी आप नामांकन लिए हुए हैं। उसके अलावा जो भी स्कूल का नाम होगा आप स्कूल का नाम यहाँ से चयन करेंगे। बाकी जो भी आपका नाम है बताएंगे, आप अपना जेंडर बताएंगे, डेट ऑफ बर्थ या कैलेंडर की मदद से सबसे पहले जो भी साल हो उससे आप इस प्रकार चयन करेंगे, जो भी महीना हो और जो भी डेट हो उससे इस प्रकार आप चयन करेंगे। बाकी आप बताएंगे कि जो कोचिंग का फैसिलिटी लेना चाहता है नीट के लिए या जेई के लिए वो बताएंगे। आप अपना रोल नंबर देंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है क्लिक here to register का, जिस पर आपको क्लिक करना है। आपका रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया कंप्लीट हो जाता है। रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया कंप्लीट होने के बाद आपको एक यूजर आईडी पासवर्ड दिया जाएगा, उसके मदद से आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे।
आईडी पासवर्ड डालेंगे, लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। उसके बाद लॉगिन करते ही आपके सामने कुछ डिटेल आएगा। यहाँ पर आपको पिताजी का नाम डालना है, माताजी का नाम डालना है। बाकी यहाँ पर कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन जैसे नेशनलिटी इंडियन आपको चयन करना है, कैटेगरी आपको बताना है, किस धर्म से आप बिलोंग करते हैं उसकी जानकारी आपको देनी है। बाकी जो भी आपका एड्रेस होगा, करस्पॉन्डेंस जहाँ भी आप रहते होंगे वो एड्रेस आप यहाँ पर बताएंगे, जिसमें आपका स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, उसके अलावा ब्लॉक आपको बताना है। बाकी जो भी आपका विलेज का नाम होगा वो आप यहाँ पर देंगे। जो भी आप पोस्ट ऑफिस देना चाहे यहाँ पर आप दे सकते हैं, वी आई एल कर कर विलेज दे दीजिएगा, कॉमा लगाकर पोस्ट पी ओ कर कर पोस्ट ऑफिस दे सकते हैं, कॉमा लगाकर पी एस कर कर पुलिस स्टेशन भी दे सकते हैं। इस प्रकार डालेंगे, पिन कोड डालेंगे, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालना है, आधार नंबर आपको फिल करना है। आधार नंबर जिनके पास नहीं है उनको यहाँ पर चेक बॉक्स पर टिक करना है। जो आधार नंबर ऊपर में फिल करेगा उनको यहाँ पर चेक बॉक्स पर टिक नहीं करना, ध्यान रखना है। नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको जो है फोटो सिग्नेचर अपलोड करना होगा, जो 20 से 50 के बी के बीच होगा। सिग्नेचर 10 से 20 के बी में होगा। उसे डालने के बाद दोनों तीनों चेक बॉक्स पर टिक करेंगे और एक ऑप्शन सेव एंड प्रीव्यू का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपके सामने फॉर्म का प्रीव्यू आता है। तमाम जानकारी आप देखेंगे, सभी जानकारी सही है तो एक ऑप्शन मिलता है आ, क्लिक here final submit का और सौ रुपये का पेमेंट करने का। अगर कोई डिटेल गलत है तो एडिट कर कर सुधार कर सकते हैं। जैसे ही आप कंफर्म करते हैं यहाँ से आपको पेमेंट करना होता है। उसके बाद यहाँ से जो भी माध्यम आप चुनना चाहें पेमेंट के लिए, जैसे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या क्यूआर कोड को स्कैन कर कर करना चाहते हो वो ऑप्शन को चुनेंगे। पेमेंट को पूरा करेंगे, इसका प्रिंट निकाल कर अपने पास रख लेंगे। इस प्रकार आप सभी विद्यार्थी जेई नीट जो फ्री कोचिंग आपको दी जा रही है इसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बाकी आगे के जो भी अपडेट होगा मैं देने का काम करूंगा। आप हमारे साथ व्हाट्सअप चैनल, टेलीग्राम सर्वर से जुड़े, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।